Good morning students, SV ACADEMY RAWLA की ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। Class tenth, subject English, lesson ten, the tribute. पिछले वीडियो में अपने इस लेसन को पढ़ रहे थे, वहीं से आगे अपने इसको कंटिन्यू करेंगे। तो आपकी बुक के पेज नंबर 121 पे नीचे से सेकंड पैराग्राफ है, वहाँ से अपने इसे स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो let's we start. We were waiting for the final separation as if ready to slice out the flesh of domestic body which our parents had nourished since the day of their marriage. और लेखक कहता है, यानी कि बाबुली कहता है कि हम अंतिम बंटवारे के लिए मानो घर रूपी शरीर, यहाँ पे आया ना डोमेस्टिक बॉडी, घर रूपी शरीर के फ्लैश में होता है मांस का टुकड़ा, मांस के टुकड़े निकाल कर प्रतीक्षा कर रहे थे जिसे हमारे माता-पिता ने अपनी शादी की दिन से ही पोषित किया था। नरिश्ड का मतलब पोषित किया था। And then we would run away in three different directions clutching a piece each. और लेखक बताते हैं और तब हम तीन अलग-अलग दिशाओं में प्रत्येक एक एक टुकड़ा लेकर भाग जाएँगे। कहने का मतलब बाबुली यहाँ पे कहता है कि हमारा बंटवारे का अंतिम टाइम है वो आ चुका था और हम ऐसे इंतज़ार कर रहे थे जैसे उनके मांस, घर रूपी मांस के टुकड़ों को अपने अपने कब्जे में ले लें और अपना अपना टुकड़ा उठाकर अपनी अपनी दिशाओं में अपनी इच्छा के अनुसार उनका उपयोग करें। All the household articles were heaped in the family courtyard. और वो बताते हैं कि घर की सभी वस्तुओं को घर के आँगन के अंदर एक ढेर के रूप में जमा कर दिया गया। These were to be divided into three parts. उनको तीन भागों में बांटा जाना था। All the small things of the house, almost everything movable, starting from the ladles made out of coconut shells and bamboo to little box where father used to keep his bettels. और उसके बाद में वो बताते हैं कि घर की सारी छोटी मोटी चीज़ें, लगभग प्रत्येक चल वस्तु, चाहे वो नारियल का खोल हो, बांस से बनी हुई कलछियाँ हो, लेडल्स का मतलब कलछियाँ, कलछियाँ हो, और सबसे छोटे बक्से तक जिसमें पिताजी अपने पान रखा करते थे को बांटने के लिए वहाँ पे रख दिया गया था। यानी कि घर के प्रत्येक सामग्री को वहाँ पर बांटने के लिए एक ढेर के रूप में इकट्ठा कर दिया था। हर एक वस्तु को तीन भागों में बांटा जाना था।
The axe and the old radio set had been produced और कुल्हाड़ी और उस पुराने रेडियो सेट को भी वहाँ पे रखा गया था। A long list of all the items was made सभी सामानों की एक लंबी सूची तैयार की गई। Nothing was spared neither the dhinki wooden rice crusher यानी कि लकड़ी का बना हुआ rice crusher nor the little figures of the family idols idols यानी कि मूर्तियाँ। और वो कहते हैं कि कुछ भी बाकी नहीं छोड़ा गया, न तो दिंकी यानी कि जिसको बोलते हैं लकड़ी का चावल क्रशर, और न ही पारिवारिक देवताओं की छोटी छोटी आकृतियाँ, मूर्तियाँ, यानी कि घर में जितना भी सामान था सभी बंटवारे के लिए वहाँ पे तैयार था। I saw my elder brother rise मैंने देखा कि मेरे बड़े भैया खड़े हुए। He stopped for a moment near the pile of things and unfastened the strap of his wrist watch and placed it on the heap with the other things. वह क्षण भर के लिए उस ढेर के पास, वस्तुओं के ढेर के पास रुके और उन्होंने अपनी कलाई घड़ी के फीते को खोला और अन्य वस्तुओं के ढेर में उसे भी वहाँ रख दिया। Perhaps a tear trickled down his cheek शायद उनकी गालों से एक आँसू लुढ़क गया। With a heavy sigh he left the place एक गहरी सांस लेते हुए उन्होंने उस स्थान को छोड़ दिया। I had often heard him say that father had brought bought him that wrist watch when he was in his eleventh class. और बाबुली बताता है कि मैंने प्राय उनसे यह कहते हुए सुना था कि जब वो ग्यारहवीं कक्षा के अंदर थे तो पिता ने उनके लिए कलाई घड़ी खरीदी थी। But I also remember well in my M A final year he had mortgaged that watch to send me money to do to go to Delhi for an interview. और लेखक कहते हैं, लेकिन मुझे यह भी ठीक से याद है कि मेरे एमए के अंतिम वर्ष में उन्होंने उस घड़ी को मुझे दिल्ली में एक साक्षात साक्षात्कार इंटरव्यू में जाने के लिए पैसा भेजने के लिए गिरवी रखा था। मॉर्गेट मॉर्गेटेड का मतलब है गिरवी रखना, यानी कि वो कहता है कि मुझे ये भी याद है कि मुझे जब दिल्ली में एमए फाइनल ईयर्स का इंटरव्यू देने के लिए जाना था तो मुझे पैसों की आवश्यकता थी और उन पैसों की व्यवस्था करने के लिए उन्होंने अपनी घड़ी को गिरवी रखा था। He had sent me an amount of one hundred and fifty rupees I remember clearly. और बाबुली कहते हैं मुझे ये भी स्पष्ट रूप से याद है कि उन्होंने मुझे डेढ़ सौ रुपये भेजे थे, यानी कि एक सौ पचास रुपये की राशि भेजी थी।
No one knows whether the wrist watch would come back to him or not. कोई भी नहीं जानता था कि वह कलाई घड़ी वापस आएगी भी या नहीं। His action seemed symbolic on his snapping all his attachment with the past. और उनका यह कदम अतीत से पूर्ण रूप से लगाव प्रतीत होता था, तोड़ने का संकेत प्रतीत होता था। यानी कि उनका ये जो कार्य था, उनका ये जो कदम था, वो अतीत से पूर्ण रूप से अपने लगाव को तोड़ने का संकेत मात्र था। सिंबॉलिक, प्रतीकात्मक रूप। I was silent, मैं चुप था। My elder sister in law was in the backyard. और वो बताते हैं कि मेरी भाभी, जो बड़ी भाभी थी, वो पीछे के आँगन में थी। My second brother was often whispering things into his wife's ear and was there taking his place with us. और वो बताते हैं कि मेरे मंझले भैया जो कि थोड़ी देर में या बार बार अपनी पत्नी के कान में कुछ फुसफुसा रहे थे और हमारे साथ ही वहाँ पर बैठे हुए थे। It was like the butcher's knife going to stone to sharpen itself. और यह कुछ वैसा ही था, यानी कि जब वो मेरे मझले भैया अपनी पत्नी के कान में कुछ बोल रहे थे तो हमें ऐसा प्रतीत हो रहा था कि जैसे कसाई पत्थर पर अपना चाकू तेज कर रहा हो। बुचर्स का मतलब कसाई, नाइफ का मतलब जानते हैं शार्पन में तीव्र करना, धार तेज करना। The elder brother was calm and composed. और बड़े भैया है वो शांत और बिल्कुल यानी कि संयत बैठे हुए थे, शांत बैठे हुए थे। Like a perfect gentleman he was looking at the proceedings dispassionately, exactly as he had done on the day of the sacred thread ceremony of his son and on the day of my marriage. यानी कि उसके बाद में वो अपने बड़े भाई के कैरेक्टर के बारे में बता रहा है कि वो वहाँ पर बड़े भाई यानी कि शांत और संयत बैठे हुए थे और एक अच्छे सज्जन की भांति, यानी कि एक जेंटलमैन की भांति, वे बिना किसी भावुकता को, डिसपैशनेटली का मतलब है बिना किसी भावुकता के कार्यवाही को देख रहे थे। यानी कि वे एक सज्जन की भांति बैठे हुए उस भावुकता रहित उस कार्यवाही को देख रहे थे। Exactly as he had done on the day of the sacred thread ceremony of his son and on the day of my marriage. बिल्कुल ठीक वैसे ही जैसे उन्होंने अपने पुत्र के सेक्रेड थ्रेड सेरेमनी का मतलब होता है यज्ञोपवीत संस्कार, यानी कि अपने एसएसटी के अंदर पढ़ा होगा, पहले कितने संस्कार हुआ करते थे, सोलह संस्कार थे। विद्यालय भेजने का अलग होता था, जन्म के समय अलग संस्कार होता था, शादी के समय अलग होता था। उसी तरह से वो बताते हैं कि जब उनके पुत्र का यज्ञोपवीत संस्कार और मेरे के, मेरा जो शादी का दिन था, उस दिन जिस तरीके से वो शांत थे, उसी तरह से आज भी बिल्कुल शांत थे। यानी कि वो इस बंटवारे से दुखी तो ज़रूर थे, लेकिन अपनी उग्रता या किसी भी तरह की भावुकता वो प्रदर्शित नहीं कर रहे थे। It was the same preoccupied and grave manner attending sincerely to his duty यानी कि यह अपने कर्तव्य को निष्ठापूर्वक, यह अपने कर्तव्य को निष्ठापूर्वक निभाने का वही चिंतामगन एवं गंभीर तरीका था। यानी कि ग्रेव मैनर गंभीर तरीका और प्री ऑक्यूपाइड का मतलब होता है निष्ठापूर्वक। आगे है while discussing anything with my second brother he had that same calm and composed voice और जब भी वे मेरे मंझले भैया के साथ किसी भी तरह का वार्तालाप या विचार विमर्श कर रहे होते थे तो वे उसी शांति और शांतता की आवाज़ के अंदर बोलते थे। यानी कि अगर वो मेरे मंझले भाई से किसी भी बात पर चर्चा करते, उसके, उस समय भी उनकी आवाज़ वैसी शांत और शांत होती थी। Not a sign of disgust and regret वहाँ पर नाराज़गी या खेद का कोई भी संकेत नहीं था। I remember the year father died we had to live under a great financial strain और लेखक कहता है, यानी कि बाबुली कहता है, मुझे याद है कि जिस वर्ष पिताजी का देहांत हुआ था, हम एक बड़े आर्थिक संकट से गुजरे थे। यानी कि लेखक कहता है, बाबुली कहता है कि मुझे वो समय भी याद है जब मेरे पिता का देहांत हो चुका था और हमें उस वर्ष एक बहुत बड़े आर्थिक संकट से गुजरना पड़ा था। It was winter और यह सर्द ऋतु थी। The chill was at its height और ठंड है वो अपने पूरे स्वभाव पे थी। बहुत ज़ोर की ठंड पड़ रही थी। We had a limited number of blankets और हमारे पास सीमित संख्या के अंदर कंबल थे। The cold was so biting particularly at midnight that one blanket was not enough for me और ठंड इतनी अधिक थी या कंपाने वाली थी कि खासकर आधी रात में, यानी कि खासकर आधी रात में ठंड इतनी अधिक कंपाने वाली थी कि एक व्यक्ति के लिए एक कंबल पर्याप्त नहीं था। यानी कि एक कंबल से वो अपनी ठंड को दूर नहीं कर सकता था। That night I was sleeping in the passage room और बाबुली बोलता है कि उस रात्रि को मैं गलियारे के कक्ष में सो रहा था।
पैसेज का मतलब गलियारा। When I woke up in the morning I found my elder brother's blanket on me added to mine. और बाबुली कहता है कि जब मैं उस सुबह जागा तो मैंने अपने कंबल के साथ अपने भाई के कंबल को भी मेरे ऊपर पाया। Early at dawn he had left for the fields without a blanket on his shoulders. और उस उषा काल के समय, डॉन का मतलब प्रभात या उषा काल, उस दिन प्रभात के समय ही वो अपने कंधे पर बिना किसी कंबल के ही खेतों के लिए चले गए थे। यानी कि वो कहते हैं सवेरे उषा काल में अपने कंधों पर बिना कोई कंबल ओढ़े वे खेतों के लिए प्रस्थान कर गए थे। If he had been asked why, he would have surely said in his usual manner that he did not feel the cold. और बाबुली कहता है यदि उनसे पूछा भी जाता कि क्यों आपने उस कंबल को क्यों नहीं ओढ़ा, तो वे अपने चिर परिचित अंदाज में यही कहते कि उन्हें ठंड नहीं लगती। यानी कि बाबुली कहता है कि उन्होंने उनका जो स्नेह था वो मेरे प्रति इतना अधिक था कि वो स्वयं दुख सहन करते थे, लेकिन मुझे किसी तरह की दुख में नहीं देखना चाहते थे। कहने का मतलब जब बहुत अधिक ठंड थी, एक व्यक्ति के एक लिए एक कंबल पर्याप्त नहीं था, फिर भी उन्होंने अपना कंबल मुझे दे दिया और स्वयं बिना किसी कंबल के ही खेतों में कार्य करने के लिए भी चले गए। और अगर उनसे ऐसा पूछ भी लिया जाता कि आपने ऐसा क्यों किया, आपको ठंड नहीं लगती, तो उनका वही चिर परिचित अंदाज और वो कहते कि मुझे ठंड नहीं लगती। Now I have a comfortable income. और बाबुली सोचता है कि अब मेरे पास एक आराम से जीवन जीने की आय है, यानी कि मेरे पास पर्याप्त आय है। Yet it had never occurred to me to think of buying any warm cloth for my elder brother. और वो कहते हैं फिर भी, यानी कि मेरे पास अच्छी आय है, फिर भी कभी मेरे मन में नहीं आया कि अपने बड़े भाई के लिए कोई गर्म कपड़ा खरीदूं। देखो उन्होंने कितना कुछ किया, लेकिन बाबुली कहता है मैं उस शहरी जीवन की चकाचौंध में ये सब कुछ भूल गया। और ये एक मानव या मनुष्य की प्रवृत्ति होती है, स्वाभाविक है कि जब वो खुद अभाव में जीता है तो उसे उस चीज़ का अभाव महसूस होता है, लेकिन जब उसके पास ये सब चीज़ें उपलब्ध हो तो वो उससे संतुष्ट हो जाता है और वो यही सोचता है कि दूसरे के पास भी ऐसा ही है, और वैसा ही बाबुली के साथ हो रहा था। He is still satisfied and happy with that old tattered blanket.
That he had covered me with once. और उसके बाद में वो कहता है कि वे अब भी संतुष्ट व खुश हैं उसी पुराने फटे हुए कंबल के साथ जिसे उन्होंने एक बार मुझे ढका था। यानी कि वो कहते हैं कि परंतु उनके पास नहीं है गर्म कपड़ा, वही फटा पुराना कंबल जो उन्होंने एक बार मुझे मेरे कंबल के साथ ढका था, उसी में वो अभी संतुष्ट और खुश हैं। The same blanket was there before me with all the other things. और वही कंबल अन्य सभी वस्तुओं के साथ मेरे सामने पड़ा हुआ था, यानी कि उस बंटवारे की वस्तुओं के ढेर में वह कंबल भी था। I shivered with the cold and my own ingratitude. और लेखक कहता है मैं ठंड व अपनी स्वयं की कृतज्ञता से कांप उठा। एक तो होती है कृतज्ञता और एक होती है उसका अपोजिट कृतज्ञता, कि मैं अपनी कृतज्ञता और ठंड से कांप उठा। The process of division was finally over. और बाबुली बताता है कि बंटवारे की प्रक्रिया अंततः संपन्न हुई। Whatever the second brother demanded my elder brother agree to it with a smile. और वो बताता है कि जो कुछ भी मेरे मंझले भैया ने मांगा, मेरे बड़े भैया ने सहमत होते हुए और एक मुस्कान के साथ उसे दे दिया। My second brother proposed to buy the share of the land that was given to me and offered eighteen thousand rupees as the price. और उसके बाद में वो कहते हैं कि जो ज़मीन मुझे दी गई थी, मेरे मंझले भाई ने उसे अट्ठारह हज़ार रुपये की कीमत में खरीदने का प्रस्ताव रखा। प्रपोज का मतलब प्रस्ताव। तो वो बाबुली बताता है कि अब जो बंटवारे की प्रक्रिया थी वो समाप्त हो गई और मेरे हिस्से में जो भूमि आई थी उसे मेरा मझला भाई खरीदना चाहता था और उसने उसके लिए मेरे सामने अट्ठारह हज़ार रुपये का प्रस्ताव रखा। In the evening my elder brother took me along with him to show me the paddy field that were to be mine. शाम को मेरे बड़े भाई मुझे अपने साथ मेरे होने वाले धान के खेत दिखाने ले गए। Before sorry I quietly followed him. मैंने चुपचाप उनका अनुसरण किया या मैं चुपचाप उनके पीछे चलता रहा। We moved from boundary to boundary. हम एक सीमा से दूसरी सीमा तक गए, यानी कि एक जो उनकी अंतिम बाउंड्री थी वहाँ से दूसरी बाउंड्री तक हुए गए। Everywhere I could feel the imprint of his feet, his palm and his fingers. और बाबुली कहता है कि मैं हर जगह उनके पाँव, हथेलियों और अंगुलियों के निशान महसूस कर सकता था कि इन खेतों के अंदर उन्होंने कठिन परिश्रम किया हुआ था। On the bosom of the paddy fields sparkled the pearls pearls of my elder brother sweat. और बोसम का मतलब होता है हृदय, स्वेट का पसीना, स्पार्कल्ड का मतलब चमक रहे थे। और वो कहता है कि धान के खेतों की छाती पर, हृदय पर मेरे बड़े भाई के पसीने की मोती चमक रहे थे।
He was showing me the fields as a father would introduce a stranger to family members. और वे मुझे खेत ऐसे दिखा रहे थे जैसे कि कोई पिता किसी अजनबी का अपने परिवार के सदस्यों के साथ परिचय करवा रहा हो। In the morning I was to leave for Bhubaneswar. और बाबुली बोलता है कि सुबह के समय मैं भुवनेश्वर जाने के लिए तैयार था। I had no courage to meet my elder brother. और मेरे अंदर मेरे बड़े भाई से मिलने का साहस नहीं था। Before leaving for the bus stop I had handed over the same slip of paper to my elder sister in law which had the details about my share. और उसके बाद में वो कहता है कि बस स्टैंड रवाना होने से पूर्व मैंने वही पर्ची अपनी भाभी को सौंपी जिसमें मेरे हिस्से का ब्यौरा था। Writing on the blank side of that slip I had asked her to deliver it to my elder brother and stealthily slipped out of our house. और उसके बाद में वो कहते हैं उस पर्ची के जो खाली स्थान था उसमें लिखकर मैंने उनसे कहा था कि वह इसे मेरे बड़े भाई को दे दें और मैं चुपके से घर से खिसक गया। I had written, मैंने लिखा था, क्या लिखा था? ब्रदर, भैया, what shall I do with the land, मैं उस भूमि से क्या करूँगा। You are my land from where I could harvest everything in life. Harvest का मतलब होता है फसल काटना, लेकिन यहाँ पे प्राप्त करने से मतलब है। तो वो कहता है कि मैंने क्या कहा कि आप ही मेरी ज़मीन है जहाँ से मैं जीवन की हर वस्तु पा सकता हूँ। You are my land from where I could harvest everything in life, कि आप ही मेरी वो भूमि है जिससे मैं सब कुछ निकाल सकता हूँ, प्राप्त कर सकता हूँ। I need nothing save you. और वो कहता है कि मुझे आपके सिवाय किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। I need nothing save you के बजाय, सेव का मतलब है के बजाय यहाँ पे के सिवाय, वो कहता है कि मुझे आपके सिवाय किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। एक्सेप्ट दिस प्लीज़, कृपया इसे स्वीकार कीजिए। If you deny I shall never show my face to you again. और उसमें आखिर में उसने लिखा, यदि आप डेनी का मतलब होता है मना कर देते हैं, इसे नकार देते हैं, यदि आप इसे मना करोगे तो मैं कभी भी फिर से तुम्हें अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगा। बाबुली, आपका बाबुली। तो ये थी Tribute, यानी कि यही उसकी सच्ची श्रद्धांजलि थी अपने भाई के प्रति कि उसके भाई ने उसके लिए जो कुछ किया था उसका कर्ज उसने अपने शेयर उसे देते हुए चुकाया। तो आशा करता हूँ आपको ये लेसन समझ में आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching, have a nice day.